नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ONLINE CHEMISTRY में। मैंने SOLUTION चैप्टर स्टार्ट कर रखा है, उसके अंतर्गत हम COLLIGATIVE PROPERTIES पढ़ रहे थे। COLLIGATIVE प्रॉपर्टी हिंदी में जिसे अनुसंख्यक गुणधर्म कहते हैं, मतलब कि जो कि सॉल्यूट की अमाउंट पे डिपेंड करती है प्रॉपर्टीज़, ऐसी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो सॉल्यूट के अमाउंट पे डिपेंड करती है, ना कि सॉल्यूट के नेचर पे, तो उसे हम COLLIGATIVE प्रॉपर्टी कहते हैं। उसके अंतर्गत हमने दो पढ़ ली थी, relative lowering of vapour pressure and elevation in boiling point, ये दो COLLIGATIVE PROPERTIES हम पढ़ चुके हैं। अब हमें रेस्ट ऑफ टू, अब आज की वीडियो में मैं आपको करवाने वाली हूँ depression in freezing point and osmotic pressure. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं depression in freezing point and osmotic pressure. जितना मैं इजी वे में आपको समझा सकती थी उतना मैं कोशिश करूँगी कि आपको इजीली तरीके से समझाऊँ ताकि आपको समझ में आ जाए। RPSC first grade, other PGT chemistry exam की जिसकी मैं तैयारी करवाती हूँ मेरे चैनल पे, उन उसके अंतर्गत देखा जाए तो SOLUTION बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि इसमें से hundred and one percent RPSC first grade में तो हमें छः से सात क्वेश्चन को देखने को मिलते हैं और बाकी अदर्स एग्जाम में आपको तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं depression in freezing point, third colligative property. तो DEPRESSION IN FREEZING POINT में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि FREEZING POINT क्या होता है। FREEZING POINT एक सब्सटेंस का वो होता है, जनरल सी भाषा में समझाएं तो कि जिस पे वो जमता है, मतलब जिस पॉइंट पे आके फिर लिक्विड जो होता है वो सॉलिड में कन्वर्ट होता है। तो FREEZING POINT वो टेम्परेचर होता है जिसमें हम कहते हैं कि सॉलिड और लिक्विड फॉर्म क्या होते हैं, इक्विलिब्रियम में होते हैं। Means solid and liquid form का वेपर प्रेशर क्या होता है, सेम होता है। तो वो पॉइंट जहाँ पे सॉलिड और लिक्विड फॉर्म आपस में इक्विलिब्रियम में हो या सॉलिड और लिक्विड का वेपर प्रेशर क्या हो आपस में बराबर हो, तो हम उसको कह देते हैं कि FREEZING POINT है वो। अब क्या होता है, प्योर सॉल्वेंट है जैसे वाटर है, वाटर आपको पता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे तो बॉइलिंग पॉइंट होता है, बट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे वो सॉलिड में कन्वर्ट होने लग जाता है। ठीक है, मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे वाटर का वेपर प्रेशर जो है वो लिक्विड का वेपर प्रेशर, पानी के जल का वेपर प्रेशर और बर्फ़ का वेपर प्रेशर जो है वो दोनों का सेम होता है। सो सॉल्वेंट आपका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। अब SOLUTION में क्या होता है, SOLUTION में आपका वो सॉल्वेंट तो है ही, प्योर सॉल्वेंट तो है ही, प्लस इसके अलावा कुछ सॉल्यूट भी है। तो सॉल्यूट आने के कारण कुछ तो ये सॉलिड पहले से ही है, अब इसको बिल्कुल थोड़ा सा ही कम टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर इसके लिए आपको थोड़ा सा ही कम करना पड़ता है कि ये प्योर सॉलिड में कन्वर्ट, मतलब सॉलिड में कन्वर्ट होने लग जाता है सॉल्वेंट। तो हम देखते हैं कि FREEZING POINT में प्योर सॉल्वेंट की अपेक्षा इसमें DEPRESSION होता है टेम्परेचर में, मतलब कि आपको जैसे लिक्विड सॉल्वेंट है वो इस पॉइंट पे आके, मान लो हम देखें कि इस पॉइंट पे आके जमने लगता है, टी जीरो एफ हमने दिखा दिया, तो SOLUTION जो है वो आपके आके इस अनदर दूसरे पॉइंट पे मतलब आ, आके जमने लगेगा, फ्रोजन सॉल्वेंट होने लग जाएगा। तो हम देखते हैं कि टेम्परेचर में कुछ कमी आती है SOLUTION के जमने के कारण। SOLUTION जब भी आपका मतलब सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो उसके टेम्परेचर में कमी होती है, इसे ही हम कहते हैं DEPRESSION IN FREEZING POINT। कि सॉल्वेंट तो आपका प्योर है वो अगर किसी पॉइंट पे जम रहा है तो SOLUTION को जमने के लिए थोड़ा सा और कम टेम्परेचर ही चाहिए होता है, वो कम टेम्परेचर पे ही आपके मतलब सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो लिक्विड आप यहाँ से देख सकते हैं, लिक्विड सॉल्वेंट का T zero F freezing point है तो SOLUTION का FREEZING POINT आपका क्या आता है, टी एफ। और ये जो SOLUTION के FREEZING POINT में ये जो कमी है इसे ही हम कहते हैं delta T F depression in freezing point. अब जो डेल्टा टी एफ है वो आपको मैंने बताया था ज़्यादा में से कम को घटाना है, जैसे delta T B elevation in boiling point पढ़ते हैं, ज़्यादा में से कम को बनाना है। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट मतलब बॉइलिंग पॉइंट में वृद्धि हो रही है, तो आप नाम से ही समझ लीजिए, समझ लीजिए वृद्धि हो रही है मतलब SOLUTION का ज़्यादा है टी बी SOLUTION, और टी जीरो बी मतलब solvent, T B minus T zero B. अब depression in freezing point, freezing point में कमी आ रही है मतलब कि सॉल्वेंट SOLUTION का कम हो रहा है, कमी हो रही है ना, तो मतलब टी टी एफ जो है SOLUTION का तो इधर आ गया, कमी हो रही है तो मतलब ज़्यादा में से कम को घटाना है, मतलब सॉल्वेंट में से हम SOLUTION को घटाएंगे क्योंकि SOLUTION का कम है और टी जीरो एफ ज़्यादा है। तो हमेशा डेल्ट कंफ्यूज नहीं हो जाना कि किस में से किसको घटाना है, तो हमेशा ज़्यादा में से कम को घटाना है बस। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट मतलब वृद्धि हो रही है तो SOLUTION में से सॉल्वेंट को के आ, मतलब बॉइलिंग पॉइंट को घटाना है। DEPRESSION in FREEZING POINT मतलब FREEZING POINT में कमी हो रही है मतलब कि सॉल्वेंट में से SOLUTION को घटाना है। अब हम देखते हैं कि ये जो डेल्टा टी टी एफ है, जैसे हमने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में पढ़ा था वैसे इसमें कि DEPRESSION in FREEZING POINT जो होता है वो मोलैलिटी के प्रोपोर्शनल होता है and delta T F molality के स्थान को हटाए को हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आ जाएगा जिसे हम कहते हैं के एफ एम, इसे हम कहते हैं मोलल, जैसे उसमें कहते थे मोलल एलिवेशन कांस्टेंट, इसको कहते हैं मोलल DEPRESSION कांस्टेंट, क्योंकि ये फ्रीजिंग मोलल उन्नयन स्थिरांक मतलब कि ये इसमें FREEZING POINT में कमी आती है तो इसलिए मोलल DEPRESSION कांस्टेंट इसको बोला जाता है। अगर यदि एम इसको जैसे उसको इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट बोला जाता है वैसे इसे क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोला जाता है। तो इसे हम एक तो कहते हैं मोलल DEPRESSION कांस्टेंट और या फिर क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। अब जैसे अगर मोलैलिटी वन हो तो डेल्टा टी एफ क्या हो जाएगा, के एफ के बराबर हो जाएगा। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो गई कि क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट या मोलल DEPRESSION कांस्टेंट की वन मोलल SOLUTION का कितना DEPRESSION FREEZING POINT में कितना DEPRESSION आता है, that is the molal depression constant. अब हमें आ, हमें पता है कि इस प्रॉपर्टी को भी हम यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं कि आ, सबसे पहले तो एक चीज़ कि ये भी मोलैलिटी पे डिपेंड कर रहा है, मोल्स पे डिपेंड करता है, तो मतलब कि मोल ऑफ सोल्यूट पे डिपेंड करता है। तो वही हम चीज़ देखते हैं कि depression in freezing point is also COLLIGATIVE प्रॉपर्टी कि ये सोल्यूट के मोल्स पे मतलब सोल्यूट के कणों की संख्या पे निर्भर करता है, ना कि उसकी नेचर पे डिपेंड करता है। अब हम मोलिकुलर वेट कैसे निकालते हैं सोल्यूट का, तो डेल्टा टी एफ बराबर क्या आया है आपका K F into M and molality आपका क्या होती है, mole of solute over kilogram of solvent, solvent के किलोग्राम, ये आपकी मोलैलिटी होती है। तो डेल्टा टी एफ बराबर क्या आ जाएगा, के एफ इंटू मोल को क्या लिख सकते हैं, वजन अपॉन अणुभार सोल्यूट को अगर डब्ल्यू ए लिखा, मोलिकुलर वेट मतलब एम डब्ल्यू या हम लिखे ए का M molecular weight into W B जो है वो आपका किलोग्राम में मैं लिख रही हूँ, that is the weight of mass of solvent. अगर ये ग्राम में हो तो ऊपर वन थाउजेंड आ जाता है। अगर अब यहाँ से इसकी के एफ की यूनिट आप निकाल सकते हैं। अगर डेल्टा टी एफ को आप कैल्विन में करें, डेल्टा टी एफ को कैल्विन करें, और आपको पता है मोलैलिटी की यूनिट क्या हो जाती है, मोल पर किलोग्राम, ये रहा मोल पर किलोग्राम, तो कैल्विन बटे में मोल पर किलोग्राम, किलोग्राम ऊपर चला गया, तो के एफ की यूनिट क्या आ जाती है, kelvin kilogram mole inverse. Similarly होता है जैसे के बी होता है वो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट होता है, ये मोलल DEPRESSION कांस्टेंट होता है, ये क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट होता है। कई बार पूछा जाता है what is cryo cryoscopic constant, K F K B, तो याद रखना K F is cryoscopic constant and K B is ebullioscopic constant. अब इसके क्वेश्चन कैसे आते हैं, या तो आपको टी एफ निकालना आ जाता है, मतलब FREEZING POINT ऑफ SOLUTION पूछ लिया जाता है, या आपको मोलर मास निकालना आ जाता है। तो हम देख लेते हैं क्वेश्चन। आपको देखा है कि how many grams of pyrazine would have to be dissolved in 1.50 kilogram of carbon tetrachloride. तो आपको डब्ल्यू बी दे रखा है, to lower the freezing point ये डेल्टा टी एफ दे रखा है। अब the freezing point constant for carbon tetrachloride ये आपको दे रखा है के एफ, तो आप, आपको डब्ल्यू ए निकालना है, तो आप निकाल सकते हैं। आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, डेल्टा टी एफ बराबर K F into molality, delta T F बराबर के एफ इंटू मोलैलिटी का फॉर्मूला होता है आपका मो, मोल ऑफ सॉल्यूट ओवर, अगर हम मोल ऑफ सॉल्यूट और डब्ल्यू किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट, फिर उसके बाद मोल को आप लिख सकते हैं W A over molecular weight. ठीक है, मॉलिक्यूलर वेट आप कैसे निकाल सकते हैं, C four H four N two, तो सी फोर मतलब बारह इंटू चार प्लस मॉलिक्यूलर वेट एच चार हाइड्रोजन का प्लस सात दूनी चौदह, सॉरी चौदह दूनी अट्ठाईस, तो ये हो गया। आप इसको जोड़ लीजिए, बारह चौका अड़तालीस, उनचास पचास इक्यावन बावन, बावन प्लस अट्ठाईस, फिफ्टी टू प्लस अट्ठाईस, आठ नौ दस और पाँच छः सात और एक आठ, तो ये आ गया पायरोजन का एट्टी। तो यहाँ से आप डेल्टा टी एफ आपको दे रखा है फोर पॉइंट फोर बराबर के एफ आपको दे रखा है थर्टी इंटू मोल को आप लिख सकते हैं, डब्ल्यू ए आपको निकालना है, मोलिकुलर वेट आपका आ गया eighty into kilogram of solvent दे रखा है वन पॉइंट फाइव जीरो, सब कुछ पुट कर दिया, आप डब्लू यहाँ से निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपको देखना है कि आपको क्या दे रखा है और आपको निकालना क्या है, और आपका इस तरीके के आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चलिए अब हम एक देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वन अलग टाइप का, one ninety two point zero gram of molecular compound, मतलब ये दे रखा है W A was dissolved in one thousand gram of water, ये दे रखा है डब्ल्यू बी, लेकिन one thousand gram of water दे रखा है, अगर किलोग्राम में लिखे तो ये कितना हो गया एक kilo. The freezing point of solution was lowered, मतलब ये आपको दे रखा है delta T F lowered to three point seven two degree centigrade. What is the molecular weight of the compound, molecular weight पूछा है तो आपको पता है डेल्टा टी एफ बराबर होता है के एफ इंटू मोलैलिटी। अब आपको पता है डेल्टा टी एफ आपको दे रखा है थ्री पॉइंट सेवन टू बराबर के एफ आपका जो है वो आपको दे रखा है freezing what is the molecular weight of the compound. Okay, जो नॉर्मली इस क्वेश्चन में तो के एफ दे रखा नहीं है, वैसे वाटर का जो के एफ होता है वह होता है वन पॉइंट एट सिक्स, तो one point eight six into molality आपका डब्लू ए आपको दे रखा है, मोलैलिटी आपको पता है W A over molecular weight M A into W B, तो आप पुट कर सकते हैं थ्री पॉइंट सेवन टू बराबर one point eight six into W A आपको दे रखा है ninety two point zero, molecular weight आपको निकालना है और डब्ल्यू बी आ गया एक किलो, आप यहाँ से मोलिकुलर वेट निकाल सकते हैं। तो इस तरीके के आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो जाना है। अब ये मत कंफ्यूज आना है, यहाँ minus three point lowered to दे रखा है, मतलब कि SOLUTION का FREEZING POINT आपको दे रखा है, डेल्टा टी एफ बराबर क्या होता है T F minus T zero F, ठीक है। T zero F pure water का होता है FREEZING POINT zero degree centigrade, और टी एफ जो है sorry depression in freezing point मतलब कि T zero F minus T F, क्योंकि DEPRESSION मतलब SOLUTION का कम है और सॉल्वेंट का ज़्यादा है। T zero F pure water का होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड और ये माइनस और ये minus three point seven two हो गया SOLUTION का, तो ये आ गया ना आपका delta T F three point seven two. तो हमेशा जो डेल्टा टी एफ या डेल्टा टी बी है ये ऑलवेज पॉजिटिव में आएगा, ये चीज़ ध्यान में रखते हुए न्यूमेरिकल सॉल्व करना, तो आपका कभी भी कोई न्यूमेरिकल गलत नहीं होगा। चलिए अब हम चौथी COLLIGATIVE PROPERTIES पढ़ लेते हैं, OSMOSIS, या हम कहें इसको OSMOSIS और OSMOTIC PRESSURE। आप बहुत सारी नेचर में होने वाली ऐसी घटनाएँ हैं।
जैसे आप देखते हैं कि मतलब हम पानी में रखते हैं स्प्राउट्स को, बेसिकली चनों को या फिर चनों को रखते हैं या मटर को रखते हैं, तो ये पानी में रखने पर वो फूल जाते हैं, ठीक है। जैसे प्याज को नमक के पानी में रखते हैं तो उसका चरपरापन ख़त्म हो जाता है। करेले को कड़वापन दूर करने के लिए हम उसे नमक के विलयन में, मतलब नमक के SOLUTION में रखते हैं तो वो उसका ख़त्म हो जाता है। तो हम देखते हैं कि बहुत सी ऐसी घटनाएँ हैं जिसमें या तो पानी क्या होता है किसी के अंदर जाता है या फिर पानी उस कंपाउंड से बाहर नि, निकल जाता है। तो ये जो भी होता है ये एक मेम्ब्रेन के थ्रू होता है और उस मेम्ब्रेन को हम बोलते हैं सेमी परमिएबल परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है, अर्धपारगम्य झिल्ली, ठीक है। तो बेसिकली OSMOSIS क्या होता है कि अगर आपने एक ऐसे कंटेनर लिया है और उसके अंदर आपने एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दी है, ठीक है, और उसके एक साइड और तो आप क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा हाई कंसंट्रेटेड आप ले लेते हैं, मतलब कि इस कंसंट्रेटेड SOLUTION ले लेते हैं, कंसंट्रेटेड SOLUTION ले लेते हैं और एक साइड आप ले लेते हैं मान लो सोलवेंट, ओनली पानी ले लेते हैं। एक साइड तो आपने ले लिया, बेसिकली मैं अगर सिंपल सी भाषा में आपने ले लिया नमक का पानी और एक साइड आपने ले लिया मान लो पानी, और उसके बीच में ऐसे ये क्या है आपकी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जिसे मैं एसपीएम दिखा रही हूँ, ठीक है। तो क्या होता है, पानी के इस अणुओं का, पानी के अणुओं का इधर की कंसंट्रेट इस नमक के पानी की तरफ जाना, पानी के अणुओं का इधर जाना through the help of semi permeable membrane, इसे ही हम कह देते हैं OSMOSIS. मतलब सोलवेंट यहाँ पे पानी ज़्यादा है, यहाँ पे पानी कम है, तो हम कहते हैं कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स का अपनी, सोलवेंट की खुद की हाई कंसंट्रेशन, सोलवेंट के पानी की कंसंट्रेशन यहाँ ज़्यादा है, यहाँ पानी की कंसंट्रेशन कम है, तो सोलवेंट के अणुओं का अपनी हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाना with the help of through the semi permeable membrane, इसे हम कहते हैं OSMOSIS, ठीक है, हिंदी में इसे परासरण कहते हैं। और या फिर हम ऐसे कह देते हैं कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल, सोलवेंट जाता है हमेशा लो कंसंट्रेटेड SOLUTION से हाई कंसंट्रेटेड। विलयन की बात करें, अगर मान लो यहाँ तो मैंने पानी लिया, यहाँ नमक का, नमक ज़्यादा घोला हुआ है, मतलब यहाँ मान लो पाँच चम्मच जो है फाइव स्पून नमक घोल दिया और इधर साइड आपने ले लिया मान लो दो स्पून घोला नमक घोला हुआ पानी ले लिया, तो फिर से पानी के अणु क्या करेंगे, इधर से इधर की मूव करेंगे। तो मतलब कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स का लो कंसंट्रेटेड SOLUTION तो लो कंसंट्रेटेड है क्योंकि यहाँ दो चम्मच नमक का पानी घुला हुआ है और यहाँ पाँच चम्मच, तो सोल-, सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स का लो कंसंट्रेटेड SOLUTION से हाई कंसंट्रेटेड SOLUTION की तरफ जाना इज OSMOSIS. सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स का खुद की हाई, खुद की, खुद की उनकी सोलवेंट के पानी की, यहाँ पानी की संख्या ज़्यादा है, यहाँ पानी का मैं सोलवेंट के मॉलिक्यूल का खुद की हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की जाना, या सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स का लो कंसंट्रेटेड SOLUTION से हाई कंसंट्रेटेड SOLUTION की तरफ जाना ही आपका through the semi permeable membrane ये आपका OSMOSIS कहलाता है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि द नेट OSMOSIS क्या होता है कि net spontaneous flow of solvent molecules हमेशा मूव करेंगे from solvent to the solute और from a less concentrated solution, मतलब या तो सोलवेंट से यहाँ की तरफ SOLUTION की तरफ मूव करें, मतलब सोलवेंट टू सोल्यूट या सोल्वेंट टू SOLUTION, या फिर वो एक लेस कंसंट्रेटेड SOLUTION से लो कंसंट्रेटेड SOLUTION से मोर कंसंट्रेटेड SOLUTION की तरफ मूव करे through a semi permeable membrane, इसे हम कहते हैं OSMOSIS. मतलब सोलवेंट का खुद की हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, या सोलवेंट का SOLUTION देखें तो लो कंसंट्रेटेड SOLUTION से हाई कंसंट्रेटेड SOLUTION की तरफ मूव करना ही आपका क्या कहलाता है, OSMOSIS. अब आपका ये जैसे इसको हम एक एग्जांपल की तरफ भी समझ सकते हैं। अगर यदि आप, आप क्या करते हैं, अंडा होता है उसका जो बाहरी वाइट वाला खोल है उसको उतार दो, दैट इज़ वो तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, उसको आप एच सी एल से करके और उसको हटा दो। फिर जो अंदर वो होती है वो क्या होती है, एक मतलब कवरिंग जो होती है इसे वाइट वाइट मतलब कवरिंग होती है, उसे हम कहते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। तो ये आपने एग लिया, तो उस एग को अगर यदि आप सिंपल वाटर में रखेंगे तो आप कुछ बार देर बाद देखेंगे कि वो एग क्या होता है, ऐसे फूल जाता है वाटर वाले SOLUTION में। अगर यदि उस एग को आपने उसमें रखा, नमक के पानी में रखा, नमक के पानी में रखा तो ये क्या होता है, एग श्रिंक हो जाता है। इसका मतलब क्या है, एग को अगर आपने वाटर में रखा तो वाटर बाहर ज़्यादा है, अंदर एग के अंदर जो है SOLUTION उसमें पानी कम है, तो वाटर का अपनी हाई कंसनट्रेटेड से लो कंसनट्रेटेड की जगह जाना, या वाटर का है जो बाहर है उसमें लो कंसनट्रेशन SOLUTION है, अंदर हाई कंसनट्रेशन SOLUTION है, तो वाटर का लो कंसनट्रेटेड SOLUTION से हाई कंसनट्रेटेड SOLUTION की तरफ गया, इसलिए वो OSMOSIS के कारण फूल गया। और जबकि जब आपने नमक के पानी में रखा तो नमक का पानी बाहर क्या है, हाई कंसंट्रेशन है, एग के अंदर क्या है, लो कंसंट्रेशन है, तो इसलिए पानी जो है वो बाहर निकल के आ गया, लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ आ गया पानी, तो इसे हम कह देते हैं कि वो एग क्या हो गया, सिकुड़ गया। अब क्या होता है इसकी, ये हम चाहते हैं कि OSMOSIS ना हो, तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने क्या लिया, वही ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है। एक तरफ तो आप ले रहे हैं सोलवेंट ओनली और एक तरफ आप ले रहे हैं, ये ले रहे हैं आप एक तरफ SOLUTION ले रहे हैं। तो OSMOSIS के कारण ये सोलवेंट के मॉलिक्यूल कहाँ जाएंगे, SOLUTION पे जाएंगे। बट आप क्या कर देते हैं, इस SOLUTION पे क्या कर देते हैं, एक पिस्टन लगा के दाब लगा देते हैं। ये आपने पिस्टन लगाया, ठीक है, तो सोलवेंट SOLUTION पे इतना दाब लगा देते हैं, प्रेशर लगा देते हैं कि ये सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स यहाँ से यहाँ आ ही नहीं जाते, आपने दाब लगा रखा है। फॉर एग्जांपल आप ऐसे करिए कि आप एक कमरे में बंद हैं, ठीक है, आप नहीं चाहते कि उस कमरे से आ, कमरे के अंदर कोई आए, ठीक है, कुछ कोई चीज़ आए, तो इसलिए आपने क्या कर दिया, उस कमरे के गेट पे आप उस कमरे में बैठे बैठे इतना एक्स्ट्रा दाब लगा देंगे कि उस कमरे में फिर वो बाहर से कोई घुस नहीं पाएगा। तो वही है, आप SOLUTION पे इतना एक्स्ट्रा दाब लगा देते हैं कि वो सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स जो है वो यहाँ SOLUTION में घुस नहीं पाते हैं, तो उसे कहते हैं मतलब OSMOSIS ना होए। द एक्स्ट्रा प्रेशर जो आपने यहाँ SOLUTION पे लगाया है जिससे कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल SOLUTION में घुस ना पाए, तो उसे ही हम कहते हैं OSMOTIC PRESSURE. जे तो OSMOTIC PRESSURE क्या हो गया कि किस पे लगाया जाता है, SOLUTION पे, तभी तो वो SOLUTION पे लगाया कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल मतलब SOLUTION में घुस ना सके। अगर यहाँ लगा देते तो तो बल्कि और इस पे दाब लगा दे, ये और भी अंदर तेज़ी से घुसता। आपने इसको रोकने के लिए SOLUTION पे दाब लगाया कि ताकि ये अंदर घुस ही ना पाए। तो द मिनिमम एक्सेस प्रेशर जो हम लगाते हैं apply to the solution to prevent the entry of solvent into the solution through the semi permeable membrane is called osmotic pressure. I hope आपको समझ में आया गया OSMOTIC PRESSURE क्या होता है कि वो एक्स्ट्रा प्रेशर जो आपने SOLUTION पे लगाया जिससे कि सोलवेंट के मॉलिक्यूल्स है वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से होकर SOLUTION में घुस ना सके, उसे हम कहते हैं OSMOTIC PRESSURE. हम देखते हैं कि ये OSMOTIC PRESSURE जो होता है ये SOLUTION की कंसंट्रेशन के प्रोपोर्शनल होता है। सिमिलरली ये OSMOTIC PRESSURE टेम्परेचर पे के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ से OSMOTIC PRESSURE पाई बराबर ये फॉर्मूला आ जाता है आर सी टी का, ठीक है। अब ये जो है कंसंट्रेशन को है, आप OSMOTIC PRESSURE की गणना ये जो है ये वॉन्ट ऑफ ने दी थी समीकरण, तो कंसंट्रेशन को आप लिख सकते हैं मोल पर लीटर में, मतलब कि मोलैरिटी में एन बाई वी. तो यहाँ से आप लिख सकते हैं पाई बराबर N by V R T, concentration को लिख दिया आपने एन बाई वी, तो यहाँ से आ गया ये पाई वी बराबर एन आर टी, जो आपकी एक तरीके से आइडियल गैस इक्वेशन होती है ना, पी वी बराबर एन आर टी, तो वैसे भी याद रख सकते हैं पाई वी बराबर एन आर टी, जहाँ पे आर की वैल्यू होती है zero point zero eight two one litre atmosphere केल्विन इनवर्स मोल इनवर्स, ये आगे आपकी होती है आर की वैल्यू। तो पाई पाई वी, ये पाई, ये इधर क्या पाई वी बराबर एन आर टी। तो यहाँ से अब आपको अब मॉलिक्यूलर मास अगर निकालना आ जाता है तो मॉलिक्यूलर मास आप कैसे निकालते हैं कि ये तो pi V N R T, moles आपको पता है, पाई वी बराबर मोल आपको पता है, एन क्या है मोल, मोल क्या होते हैं W A over molar mass, तो एम डब्ल्यू आर टी। तो यहाँ से आप मॉलिक्यूलर मास निकाल सकते हैं। तो या तो आपको मॉलिक्यूलर मास निकालना आ जाता है या आपको कोई वॉल्यूम पूछ लिया जाता है। तो ये मतलब वही एक अनदर COLLIGATIVE प्रॉपर्टी है जहाँ पे हमने देखा प्रेशर जो है सो सोल्यूट के कणों की संख्या पे निर्भर कर रहा है, इसलिए ये COLLIGATIVE प्रॉपर्टी है। इससे हम मॉलिक्यूलर मास कैसे निकाल सकते हैं, इस तरीके से मॉलिक्यूलर मास निकाल सकते हैं। फिर उसके बाद इसका जो है एक पूछा जाता है, वैसे ये जो COLLIGATIVE प्रॉपर्टी है इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इस COLLIGATIVE प्रॉपर्टी से जो है जो आ, मतलब मैक्रोमोलिक्यूल्स है, पॉलीमर्स है, जैसे प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड या फिर पॉलीमर्स है, उनके जो है मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए ये वाली COLLIGATIVE प्रॉपर्टी यूज़ की जाती है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना कि प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीमर्स मतलब कि जो मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं उनके अगर मॉलिक्यूलर वेट निकालने हैं तो उसके लिए आपको ये वाली COLLIGATIVE प्रॉपर्टी यूज़ करनी पड़ती है। फिर दूसरी चीज़, एक चीज़ आती है आइसोटोनिक SOLUTION क्या होते हैं। आइसोटोनिक SOLUTION वे होते हैं जिनकी आपस में क्या होते हैं, मतलब दो अगर SOLUTION लिया, एक SOLUTION लिया, एक SOLUTION लिया, तो उनके आपस में OSMOTIC PRESSURE जब सेम होते हैं तो उसे हम आइसोटोनिक SOLUTION कहते हैं। पाई वन बराबर पाई टू इक्वल होते हैं, या हम कहें कि सी वन बराबर सी टू, उनकी कंसनट्रेशन सेम होती है तो इसलिए उनके आइसो OSMOTIC PRESSURE भी सेम होते हैं, तो उसे हम आइसोटोनिक SOLUTION कहते हैं। हिंदी में इसे कहते हैं समपरासरी, ठीक है। तो इसका यूज़ क्या है, कंसंट्रेशन को हम लिख सकते हैं एन वन बटे वी वन बराबर एन टू बटे में वी टू। एन वन को मोल को लिख सकते हैं W one over M W one V one बराबर W two over M W two V two. तो यहाँ से कई बार क्या होता है, आपको दो आइसोटोनिक SOLUTION दे लिए जाते हैं और फिर कुछ या तो वेट पूछ लिए जाते हैं किसी दूसरे सब्सटेंस का, या फिर मॉलिक्यूलर वेट पूछ लिया जाता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि कुछ भी ऐसा सा भी क्वेश्चन आ जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चंस मैं प्रैक्टिस सेट में डालूँगी तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। एंड uh, फिर एक चीज़ और ध्यान रखना, अब एक term reverse osmosis. Reverse osmosis क्या होता है कि आपने ये पढ़ा OSMOSIS कि आपने SOLUTION पे कितना एक्स्ट्रा मतलब प्रेशर लगाया कि ये जो है सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल, ये है सॉल्वेंट, ये है SOLUTION. आपने SOLUTION पे कितना एक्स्ट्रा प्रेशर लगाया कि सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल इधर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से इधर ना घुस सके, वो होता है आपको OSMOTIC PRESSURE. रिवर्स OSMOSIS क्या होता है कि आप OSMOTIC PRESSURE से भी ज़्यादा हाई प्रेशर लगा देते हैं कि उल्टा OSMOSIS हो जाता है, अभी पानी के अणु इधर जाने लग जाते हैं, तो उसे हम कह देते हैं रिवर्स OSMOSIS. पे इतना हाई प्रेशर लगा दिया आपने, ठीक है, कि पानी के अणु बल्कि अब ये हाई कंसनट्रेटेड SOLUTION से लो कंसनट्रेटेड SOLUTION की तरफ जाने लगे, इसे हम कहते हैं रिवर्स OSMOSIS. जैसे समुद्री जल में से नमक का पानी होता है, दूसरी तरफ हम साफ़ पानी ले लेते हैं। अब नमक के पानी पे इतना हाई प्रेशर लगा लेते हैं कि जो नमक जिस पानी में घुला हुआ वो पानी भी निकाल जाके ये इधर साफ़ में चल जाए। तो कीचड़ को शुद्ध करने के लिए या खारे जल को मीठे जल में कन्वर्ट करने के लिए समुद्री के जल में से नमक को अलग करना है तो नमक को इसी तरीके से अलग किया जाता है, क्योंकि पानी को दूसरी तरफ भेज दिया आपने सॉल्वेंट की तरफ, तो यहाँ पीछे क्या रह जाएगा, नमक। तो इस ये प्रक्रिया यूज़ करी जाती है रिवर्स OSMOSIS की। तो आई होप आपको ये रिवर्स OSMOSIS समझ में आ गया होगा। ये था हमारा टोटल COLLIGATIVE PROPERTIES के बारे में, depression in freezing point and osmosis and osmotic pressure. I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगे। अगर अच्छी लगे तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यूँ ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।